हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आपके अपने YouTube channel vegetable gardening Ajay पे। आज मैं आपके साथ जो है डिस्कस करूंगा कि किस तरीके से मिर्च को हम लोग harvest करते हैं अपने पॉट से। तो इसको जो मैंने ग्रो किया है अपने टेरेस गार्डन पे ग्रो किया हुआ हूं और कुछ इस तरीके का जो है सीमेंट का ग्रो बैग में इसमें दो प्लांट है और इसका जो है आज सेकेंड harvest है। इससे पहले मैंने एक harvest कर चुका हूं इसका, जिसका कि वीडियो मैंने अपलोड अपने यूट्यूब चैनल पे किया हूं। तो आज जो है फिर से ये मिर्च जो है harvest करने के लिए तैयार है। हम देखते हैं कि हमने जो टेरेस गार्डन पे मिर्च लगाया था उससे कितना जो है मिर्च मुझे मिल रहा है और इसका हम लोग केयर कैसे करते हैं, इसका फूल गिरना को कैसे कम करते हैं, इसका ऑलरेडी एक फुल वीडियो रिजल्ट के साथ मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करके रखा है। यदि आप हमारे इस वीडियो को, हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, आपको वहाँ जो है वेजिटेबल प्लांट केयर टिप्स में के अंदर जो है मिर्च प्लांट का कैसे केयर करेंगे पूरा फुल डिटेल्स आपको मिल जाएगा। यदि वो वीडियो आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को भी चेक कीजिए, आपको वहाँ पे लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। आज हम आज हम इस टेरेस गार्डन से जो है मिर्च जो लगाया था उसको हम harvest करेंगे। तो harvest करने का क्या तरीका होता है, harvest करने के बाद हमें कौन-कौन सा इसमें डालना पड़ता है फर्टिलाइज़र ताकि इसमें जो है फिर से फ्लावरिंग हो और फिर से हमें मिर्च मिले, ये सारी चीज़ इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा। तो फटाफट से हम लोग एक बार सबको harvest कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग मिलते हैं। इसको harvest करने के लिए सिंपली आप इसको इस तरीके से पकड़ेंगे, उसके बाद जो है एक बार इसको ऊपर की तरफ अप करना है, दूसरे तरफ एक बार डाउन करना है, तो ऑटोमेटिक ये जो टूट जाएगा। देखिए सिर्फ ये जो तैयार हो चुका है मिर्च जो मैंने इसका harvest किया, इसको सिर्फ अप करने से ही टूट रहा है। तो इसी तरीके से यदि आप इसको एक बार अप और एक बार डाउन करेंगे तो ये बिल्कुल जो है टूट जाएगा, जो मिर्च आपका तैयार हो जाएगा वो मिर्च। तो एक बार जो है कंप्लीट इसका harvest करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं कि मैंने अपने टेरेस गार्डन से कितने दो प्लांट से मिर्च निकाला है। चिल्ली को जो है मैंने आज harvest कर लिया। harvest करने के बाद देख सकते हैं मुझे कितने सारे ऑर्गेनिक जो है अपने पॉट से चिल्ली मिला है और कुछ चिल्ली अभी इसमें मैंने छोड़ दिया है जो कि काफ़ी छोटे साइज़ में थे, थोड़े दिन में वो बड़े हो जाएंगे तो फिर हम उसको जो है harvest करेंगे। लेकिन अभी जो छोटे छोटे चिल्ली थे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है ये सब ये सबको मैंने छोड़ दिया क्योंकि ये अभी प्रॉपर साइज में नहीं आया हुआ है। लेकिन इतने सारे जो चिल्ली थे वो तैयार हो गया था जिसको कि मैंने आज harvest किया। और हर संडे मैं जो है अपने टेरेस गार्डन से कुछ ना कुछ harvest करता हूँ, खासकर मिर्च। मिर्च जो है आज मैंने पिछले सप्ताह संडे को harvest किया था और एक सप्ताह के अंदर फिर जो मुझे इतनी मिर्ची मिल गया है। अब बात कर लेते हैं मिर्च का जो हम लोग harvest कर लिए। harvest करने के बाद अपने पॉट के अंदर क्या डालना चाहिए ताकि इसमें जो है फिर से अच्छे से फ्लावरिंग हो और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा मिर्च मिल सके। तो इसके लिए सिंपली आप अपने जो पॉट में ग्रो किए हैं इसमें थोड़ी सी मात्रा में वर्मी कंपोस्ट और लिक्विड फर्टिलाइज़र यदि आप डाल देंगे तो फिर से कुछ न्यू तरीके से जो है कुछ इतने छोटे से जो है फिर से आपको लिप और मिर्च आना स्टार्ट हो जाएगा और इसका आपको फ्लावरिंग गिरेगा भी नहीं और बिल्कुल आप आसानी से ऑर्गेनिक जो है मिर्च को अपने टेरेस गार्डन पे या फिर होम गार्डन पे जो पॉट में ग्रो किए हैं उससे harvest कर पाएंगे।
आई होप अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा। अगर इस टाइप का वीडियो पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching this video.